गाँव में एक औरत रहती थी जिसका नाम सुमित्रा था। उसका बेटा पास ही शहर में लकड़ी काटने का काम करता था। उसी गाँव में एक साधु रहता था। वह साधु हर रोज घर में रोटियाँ लेकर जाता। सभी गाँव के लोग उसे भगवान के रूप में मानते और उसे रोटियाँ दे देते। लेकिन सुमित्रा नाम की वह औरत उस साधु से काफ़ी ज़्यादा दुखी थी। वह साधु हर रोज़ उसके घर रोटी लेने के लिए आता, लेकिन सुमित्रा उसे गालियाँ देती और कहती कि नहीं है मेरे पास रोटियाँ तेरे लिए। फिर भी वह साधु रोज आता, हर रोज़ सुमित्रा से रोटी माँगता। हर रोज़ की तरह एक दिन वह साधु आया और सुमित्रा के घर के आगे रोटियाँ मांगने लगा। सुमित्रा अब सोचने लगी कि इसका कुछ करना पड़ेगा। यही इतनी गालियाँ खाने के बाद यह इतनी गालियाँ खाने के बाद भी रोज़ आता है रोटी मांगने। सुमित्रा ने उसे घर के अंदर बुला लिया और कहा कि रोटियाँ बन रही हैं, कुछ देर इंतज़ार करो। वह साधु बैठ गया। तभी सुमित्रा ने रोटी में जहर मिला दिया और वह रोटी साधु को देने के लिए चली गई। सुमित्रा बड़बोली ज़रूर थी, पर दिल की कहीं ना कहीं ज़रूर अच्छी थी। उसने सोचा कि उसने यह सही नहीं किया, साधु ने उस पर विश्वास किया है, वह उसका विश्वास नहीं तोड़ सकती थी। इतनी हिम्मत उसमें नहीं थी। तभी उसने जाते हुए साधु को रोक लिया और कहा कि मैं तुम्हें आज एक जगह दो रोटियाँ दूँगी, तुम्हें रोटी मुझे वापस कर दो, मैं तुम्हें गर्मा गर्म। उसने वह रोटी को वापस कर दिया और सुमित्रा ने उसे गर्मा गर्म दो रोटियाँ दी। साधु कहने लगा कि आज सिर्फ तुम्हारे घर से ही मांगने आया था और कहीं किसी घर में नहीं गया, भगवान तुम्हारा भला करे। इतना कहकर साधु चला गया। साधु गाँव से शहर की ओर जा रहा था। तभी रास्ते में उसे सुमित्रा का पुत्र मिला। वह साधु से कहने लगा कि बाबा मैं दो दिन से भूखा हूँ, कुछ है तो खाने को दे दीजिए। उस साधु ने वह दो रोटियाँ उसे दे दी। सुमित्रा के बेटे ने उस साधु का धन्यवाद किया। साधु रोटियाँ देकर आगे निकल गया। सुमित्रा का बेटा जो कि शहर से गाँव की ओर आ रहा था, उसने वह रोटियाँ खाई और गाँव की ओर निकल गया। जब घर पहुँचा तो सुमित्रा से कहने लगा, माँ आज तो रास्ते में बड़ी भूख लगी और हफ्ते में एक। तो दोस्तों, इस कहानी से ये सबक मिलता है, जैसी करनी वैसी भरनी। सोचते हैं कोई नहीं देख रहा, लेकिन दोस्तों ऊपर वाला सब देखता है। इसीलिए किसी के साथ बुरा करने से पहले ये सोच लेना कि हमें कोई देख रहा है। धन्यवाद दोस्तों।